तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और लर्निंग वीडियो में। तो आज की वीडियो में आपने थंबनेल देख लिया होगा कि दो सौ रुपये से option trading कैसे की जाती है। तो आज मैं आपको यहाँ पर देख सकते हो लाइव मार्केट चल रहा है और लाइव मार्केट में यहाँ पर मैं आपको दो सौ रुपये से option trading करके दिखाने वाला हूँ किस तरह से यहाँ पर ऑप्शन को बाय किया जाता है, किस तरह से sell किया जाता है। सिर्फ दो सौ रुपये से आप यहाँ पर option trading कर सकते हो। ठीक है, फटाफट से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको Groww app में option trading करके दिखाने वाला हूँ। अगर आपके पास Groww app में अपना डीमैट अकाउंट नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, यहाँ पर आप फ्री में अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको निफ्टी फिफ्टी में option trading करके दिखाने वाला हूँ। तो सिंपल यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी पर क्लिक कर दूंगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आपको वेव चेन का एक ऑप्शन आता है, यहाँ पर आप क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारे कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आप अपने हिसाब से एक्सपायरी डेट सेलेक्ट कर लेना और आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इसका प्रीमियम अगर आप देखोगे तो काफ़ी कम प्रीमियम आपको दिखाई दे रहे हैं, छः रुपये के आसपास, सात रुपये के आसपास इसका प्रीमियम, इसका प्रीमियम दो रुपये के आसपास, इसका प्रीमियम मात्र जीरो पॉइंट सिक्सटीन रुपीज़ के आसपास है। यानी कि आप यहाँ पर सौ रुपये से भी option trading कर सकते हो, दो सौ रुपये से भी आप option trading कर सकते हो। मान लो मुझे लगता है कि मार्केट नीचे जाने वाला है, इसलिए यहाँ पर मैं पुट साइड का कोई भी प्रीमियम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। एट द मनी में यहाँ पर सिलेक्ट करना हो, ये जो स्ट्राइक प्राइस है इसके आसपास जो भी रहता है ये दोनों एट द मनी वाला प्राइस आ गया। तो सिंपल यहाँ पर मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा तो बाय का ऑप्शन पर मैं क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही बाय के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो मुझे इस ऑप्शन को खरीदने के लिए सिर्फ दो सौ रुपये के आसपास यहाँ पर लगने वाले, दो सौ बारह रुपये के आसपास यहाँ पर मुझे प्राइस लगने वाला है इस ऑप्शन को बाय करने के लिए। और अभी हमारा अवेलेबल बैलेंस आप देख सकते हो सोलह सौ तीस रुपये हमारे पास बैलेंस है। और यहाँ पर मैं बाय पर क्लिक करूंगा तो मेरा ऑर्डर ये डायरेक्टली बाय हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने पचास क्वान्टिटी यहाँ पर डाली और डिलीवरी इंट्राडे आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं इंट्राडे सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पर मुझे आज ही खरीद के आज ही बेचना होगा, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इसका प्रीमियम कम चल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक रुपये दो रुपये के आसपास इसका प्रीमियम चल रहा है, काफ़ी कम इसका प्रीमियम हो चुका है। बाईस हज़ार सौ का put option मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया है और पचास क्वान्टिटी यहाँ पर मैंने डाली है। जैसे यहाँ पर बाय के ऑप्शन पर क्लिक करूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो इसका, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसी स्ट्राइक प्राइस को हम यहाँ पर दो सौ रुपये में खरीदने वाले थे और अभी इसका आप यहाँ पर देख सकते हो ninety three rupees, eighty nine rupees, काफ़ी कम कैपिटल मुझे लगने वाला है। यानी कि इस ऑर्डर को अगर मैं बाय करना चाहता हूँ तो सिर्फ यहाँ पर नब्बे रुपये के आसपास यहाँ पर मैं इसे बाय कर सकता हूँ। इसका आप देख सकते हो हमने इसे जब सिलेक्ट किया था तब यहाँ पर इसका प्राइस दो सौ रुपये दिखाई दे रहा था। अभी आप यहाँ पर इसे नब्बे रुपये में भी इस ऑर्डर को बाय कर सकते हो। तो इसके पीछे का सिंपल सा रीज़न है। तो यहाँ पर मैं बैक करता हूँ कि ये ऑप्शन इतना सस्ता क्यों मिल रहा है। ये ऑप्शन सस्ता इसलिए मिल रहा है, अगर आप यहाँ पर डेट देखोगे तो चौदह मार्च यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है और अगर आप यहाँ पर डेट देखोगे तो ऊपर की तरफ तो यहाँ पर आप देख सकते हो आज चौदह मार्च है, जिसके वजह से आज इसकी एक्सपायरी के वजह से इसका प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो सारे के सारे प्रीमियम यहाँ पर आपको काफ़ी कम प्राइस पे आपको दिखाई दे रहे हैं। यानी कि आप सौ रुपये से भी आप option trading कर सकते हो, पचास रुपये से भी आज option trading कर सकते हो। एक्सपायरी के दिन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम हो जाता है। अगर मैं अगली एक्सपायरी यहाँ पर अगर सिलेक्ट करूंगा, जैसे कि मार्च इक्कीस मार्च की अगर एक्सपायरी सिलेक्ट करूंगा तो यहाँ पर इसके प्रीमियम बढ़ जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो दो सौ बत्तीस रुपये, दो सौ इकतीस रुपये इसका प्रीमियम बढ़ गया, एक से एक रुपये इसका प्रीमियम बढ़ गया। अगर मैं इसे बाय करना चाहता हूँ तो यहाँ पर इसको मुझे बाय करने के लिए आप देख सकते हो इसे बाय करने के लिए पाँच हज़ार के आसपास लगने वाला है। यानी कि ये सब आप देख सकते हो एक्सपायरी की वजह से होता है। एक्सपायरी अगर पास रही, अगर आज ही एक्सपायरी रही तो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम कम हो जाता है, और अगर आप दूर की एक्सपायरी खरीदोगे तो काफ़ी ज़्यादा आपका प्रीमियम बढ़ जाता है। हमेशा ध्यान में रखना, आपको एक्सपायरी बराबर से सिलेक्ट करना है और प्रीमियम आपको देख कर लेना है। और यहाँ पर एक्सपायरी के दिन काफ़ी तेज़ी से प्रीमियम डिके होता है, तो हमेशा आपको ध्यान में रखना है। तो काफ़ी क्विकली आपको ऑप्शन को खरीद के बाय करके सेल करना होता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसका प्रीमियम अभी आप देख सकते हो तीन रुपये के आसपास इसका प्रीमियम चल रहा है कॉल साइड का। तो यहाँ पर जैसे मैं क्लिक करूँगा, बाय के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो सौ रुपये के आसपास मुझे इस ऑप्शन को खरीदने के लिए लगने वाले। अगर मैं इसे दो सौ रुपये के प्राइस से अगर खरीद लूँगा तो ये अगर चार सौ रुपये के आसपास इसका प्रीमियम बढ़ गया तो यहाँ पर मुझे डायरेक्टली दो सौ रुपये का profit हो जाएगा। काफ़ी तेज़ी से क्विकली यहाँ पर profit हो जाएगा, क्योंकि एक्सपायरी के दिन जो भी प्रीमियम अगर बढ़ गया तो काफ़ी तेज़ी से प्रीमियम बढ़ गया। अगर ये प्रीमियम तीन रुपये से बढ़कर छः रुपये के आसपास बढ़ गया तो मेरा प्रीमियम यहाँ पर डबल हो जाएगा, यानी कि मेरा कैपिटल यहाँ पर डबल हो जाएगा। उसी तरह से अगर आप यहाँ पर तीन गुना बढ़ गया, चार गुना बढ़ गया तो इसी तरह से मुझे काफ़ी ज़्यादा profit हो सकता है। ठीक है, इस तरह से आप यहाँ पर कोई भी एक्सपायरी के दिन option trading कर सकते हो। दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये से भी आप option trading कर सकते हो। ठीक है, I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।